नमस्कार एकबर फिर से मैं आप सभी के सामने पस्तित हूँ बेहद महात्वपूर टॉपिक के साथ जैसे ही केंद्र सरकार ने यूनिफाइट पैंशन स्कीम को मन्जूरी दी वैसे ही महारास ने इसको लागू कर दिया ऐसा करने वाला महारास्ट देश का पहला राजबन गया है तो अब हमारे लिए महात्वपूर ये हो जाता है कि आखिर ये यूनिफाइट पैंशन स्कीम क्या है साथी साथ ये एनपीएस से आपकी कैसे अलग होती है आपकी जो पैंशन योजना है वो पैंशन जो सिस्टम है वो किस प्रकार से कारे करता है तो इनी सारी चीजों पर हम डीटेल से अनलसेस करेंगे लास्ट तक जरूर बने रहिएगा मेरा नाम है प्राची मिश्रा और संसकती आएस केस प्रेट फर्म पर आप सभी का स्वागत है देखें अब यूनिफाइट पैंशन स्कीम है आप सभी को पता ही कि बहुत टाइम से जो है वो पैंशन ओल्ड पैंशन स्कीम को लागू किया जाये इनमें बदलाओ किये जाये इसकी मांग चल रही थी इसके पशाद जब चुना हुए तो आपने देखा कि ये बहुत बड़ा मुद्दा बन गया था क्योंकि वपक्षी पार्टी ने बोला कि भई हम क्या करेंगे जो ओल्ड पैंशन स्कीम इसको लागू कर देंगे तो कही न कहीं से सरकार को हानी तो ह क्या राय है कि क्या वाकई है चुनावी मुद्दों नजर रखते हुए अदक पर चुनावी जो गतिविदियां हुई उसको नजर रखते हुए ये स्कीम लाई गई है या फिर वाकई यहां पर जंता को बहुत जादा या करमचारियों को इसका लाब पोच आना था उनको क्या है वोट्स मिल सकें ठीक चली यह तो रही बात जो पॉलिटिकली बताई जा रही है लेकिन हमारे लिए महातपूर ही हो जाता है कि बहुत लॉंग टर्म से मांग चल रही थी ओल्ड पैंशनी स्कीम की फाइनली केंद्र ने इसको मंजूरी दी है लेकिन ओल्ड पैं पैंशनी स्कीम टू इंपलोईज ठीक है बाकी आप किस पर क्या रहा है या आप में से कोई सरकारी कर्मचारी यदि मुझे देख रहा है तो अवश्य बताएं कि इस समें क्या महातवपूर्ण चीजे और शामिल होनी चाहिए थी यह स्कीम बाग कई आपके लिए लापकार चलिए देख लेते हैं अब चर्चा में क्यों है तो महरास्ट रविवार को यूनिफाइट पैंशन स्कीम पेशकस करने वाला देश का पहला राज़बन गया है साथ साथ यहां पर यह भी भात करी जारी है कि उत्तर प्रोदेश में भी जल्द ही योजन आपकी जो स्कीम है ये लागू हो सकती है तो यूपी पीछे नहीं रहेगा योगी सरकार पीछे नहीं रहेगी और एक दो दिन में श्यायत आपको देखने को मिल जाए कि यहां पर आपकी जो unified pension scheme है यह पूरे UP में लागू हो गई अभी कुछ दिन पहले की news थी उन्होंने बोला था कि वो old pension scheme UP में लागू करेंगे लेकिन अभी आ गई है आपकी unified pension scheme तो अभी यह देखिए देखने वाली बात हो जाती है कि old pension scheme जो उन्होंने वादा किया था उस 2025 से बनाई गई है यानि कि अगले साल से यह आपकी योजना पूरी तरीके से प्रभाव में आ जाएगी इस योजना का उदेश शरकारी कर्मचारियों को सेवा किया वदी और अंतिमाहारत वेतन के आधार पर इस्थर pension प्रदान करना है सभी को पता है कि retirement के बाद क्या है प government क्या करी थी इस बाद की security को थोड़ा सा वो restrict करना चाह रही थी बांधना चाह रही थी जिसको ले करके सभी सरकारी कर्मचारी जो है वो बहुत ज़्यादा आक्रोश में भी थे लेकिन अब यहां पर बहुत ही important changements किये गए है यूपियस के तहत कर्मचारी रास्ट्य पैं यूपियस में रहना चाहते तो वो रहे सरकार उनको यह नहीं कहेगी कि आप यूपियस में सर्च करो लेकिन अगर उनकी इक्षा है तो वो यूपियस में अपना switch कर सकते हैं योजना में नियूनतम 10 वर्ष की शेवा के बाद 10,000 प्रतिमाहा की pension की guarantee यहां पर दी गई है इ कुमुष्ट जिनको भुकतान चाहिए या फिर पारिवारिक pension है तो यह सारी चीजस में involved की गई है आगे बात कर लेते हैं unified pension scheme के कुछ 5 points जो हमें short में बताते हैं कि इस scheme आखिर क्या है देखें कम से कम 50% pension की guarantee यहां पर दी जाएगी यानि कि आपकी salary का 50% आपको as a pension मिलेग अगर आप 10 साल से अधिक उस सेवा मर हैं 10 साल से आप उस पदपर हैं तभी आपको 10,000 रुपे प्रतिमा का जो निश्चित pension है यह जो प्रावधा ने वो किया जाएगा यानि कि जो 10 साल से अधिक की सेवा पर हैं उनको 10,000 रुपे मिलने वाले हैं आगे retired कर्मचारी की मौ दिया जाएगा यदि वो जीवित हैं तो 50% दिया जाएगा आगे बात करते हैं कर्मचारी और family pension को महंगाई के साथ जोड़ दिया जाएगा जिस हिसाब की महंगाई जिस हिसाब की चीज़ है उस हिसाब से उसमें ऊपर नीचे मामला चलता रहेगा ग्रेजविटी के जो कर्मचारी है केंदर के सेंट्रल गवर्मेंट के जो कर्मचारी है उनको फायदा मिलने वाला है अब यह हर स्टेट ने तो लागू नहीं करी अभी जो सिर्फ और सिर्फ यह लागू हुआ है सेंट्रल गवर्मेंट के जो इंपलॉई हैं उनको और वो कितने होने वाले ह इस योजना के तहट तो 23 लाग कर्मचारी है अब यहां पर यह पूरे अब देखू के कि भारत में लागू हो जाती है या फिर अन्य राज्य भी इसको लागू करते हैं तो यह संख्या आपकी 90 लाग तक पहुच जाएगी 90 लाग जो कर्मचारी है वो इससे लाभानवित होन हलाकि उन्होंने कहा कि OPS सबसे अच्छा विकल्प है यहां पर यह भी बोला गया कि आपकी जो Old Pension Scheme है वो सबसे अच्छा विकल्प थी लेकिन हमारे पास Old Pension Scheme की जो 90% चीजे थी जो आपके OPS में थी यह हमारी 90% चीजे आपके UPS में कवर कर दी गई है वैसे OPS तो 100% अ प्रावधान आपके सामिर है यह important हो जाता है अब UPS के पाश मुखे हिस्से हो जाते हैं जिनको हम जल्दी से समझ लेते हैं कर्मचारियों की एक मांग थी कि उन्हें एक निश्यत रकम पैंशन के रूप में दी जाए तो निश्यत रकम यहां पर रखी गई है कि कम से कम 50% निश्यत पैंशन आपको मिलने वाली है कि कर्मचारी कह रहे थे कि आप क्या कर रहे हो कि कभी 20% कभी 30% कभी उतार चड़ाओ के साथ आपने उसको जोड़ दिया था ना कि शेयर मार्केट में डालेंगे उससे जितना प्रॉफित आएगा फिर हम आपको पैसा देंगे पैसा मेरे पास आएगा तो कर्मचारीों की मांग थी है और फाइनली इसको पूरा कर दिया गया है ये रकम रिटार्मेंट के ठीक पहले के बारा महीने के ओसत मूल वेतन का 50% दी होगा और ये जो आपका पैसा है 50% वो आपके रिटार्मेंट के एक साल पहले बारा महीने देखा जाएगा कि आपकी सालरी क्या है कितनी है और किस प्रकार से आपकी सालरी बन रही थी उसी का 50% हिसा आपको दिया जाएगा इसके लिए शर्ती है कि कर्मचारी ने 25 साल की सेवा पूरी की हो तो यहां पर जो आपको 10 साल की क्राइटेरियों में थोड़ा सा कंफ्यू उसने दिये हैं तब उसको यह हाफ जो उनका पेंशन हो जाता है सालरी का परसेंट हो जाता है वो उनको दिया जाएगा ठीक है तो यह यहां पर इशर्त रखी गई है इससे कम वक्त यदि 10 साल से अधिक और 25 साल से कम है तब आपको रखम उसे हिसाब से मिलेगी विचिस 10, ठीक है आगे आ जाते हैं दूसरा हिससा इसका बहुत ही मात्पूर होता है निशित फामली पेंशन की बात की गई है देखे किसी कर्मचारी की सेवा में रहते हुए मृत्य होने के सिटी में जो परिवार है परिवार में कौन कंसीडर किया जाएगा बेटा नहीं कंसीडर हो कि भाई क्या कैसी चीज़े है यह उस लड़का है वो बालिक है और वो जॉब कर सकता है तो फामली तो उसको जॉब ही दे दी जाती है तो इस सिती में जॉब प्रतान की जाएगी लड़के को और यदि पतनी है तो पतनी को क्या है 60-50 यहां पर पैंशन मिलने लगी आगे करते है तीसरा हिस्सा है निउन्तम निश्यत पैंशन का दस साल तक की निउन्तन सेवा की स्थिती में कर्मचारी को कम से कम 10,000 रुपय प्रतिमहा की पैंशन दी ही दी जाएगी तो यह इंपोर्टन एक चीज हो जाती है आगे चौथा हिस्सा जो है वो बहुत ही में कॉर्परेट वालो के लिए नहीं कह रहे हूं इसको ताना मस समझे ना मेरी तरफ से चलिए चोड़ी इस पर बहुत सरे मेम्स बनते रहते हैं ऐसे तो यहां पर देखो चौथा हिस्सा यहां पर यह कहता है कि महंगाई के हिसाब से विवस्था होगी और महंगाई के हिस आप से जोड़ करके हम आपको यहां पर पैसा देंगे तो इसकल आप सभी तरह की पैंशन को मिलेगा यानि करमचारियों की पैंशन में महंगाई इंडेक्शेशन को शामिल किया जाएगा ठीक है यह महंगाई राहत All India Consumer Prizes for Industrial Workers के इंडेक्स पर आधारित है यह ववस्था सेवा रत करमचारियों के लिए ही है ठीक है चलो आगे आजाते हैं पाच्वा इसा ग्रेजुएल्टी के अलावा नौकरी छोड़ने पर एक मुष्ट आपको रता मिल जाएगी इसकी करना करमचारी के हर छे महीने की सेवा पर मूल वेतन और महंगाई भत्ते का दस्वा हिस सा जो होगा उसके रूप में होगी करमचारियों की निशिक पैंशन पर कोई असर नहीं पड़ेगा चलो आगे आजाते हैं नैशनल पैंशन सिस्टम के बारे में समझते हैं जिसको बहुत जादा सुधार के अवशक्ता थी मांग लंबे समय से की जा रही तो और सरकार ने किया भी है चलो तो एक स्वैक्षिक परिभाशित योगदान सेना निवरत बचत योजना है सरकार की स्वैक्षिक है ऐसा कहीं लिखा नहीं गया है कहीं पर समिधान में में मेंशन यह कि भाई तुमें देना ही देना पड़ेगा यह सरकार अपनी इच्छा से दे रही है कि यह दो कि क्या है आपकी पैंशिन पैंशन स्कीम उनिफाइट पैंशन स्कीम में क्या-का चीज शामिल होने वाली है कैसे यह वर्क करने वाला है क्यों यह महात्रपून आपका हो जाता है जो भी एंप्लॉई एंपेस में रहना चाते है वो अपनी इच्छा के अनुसार NPS में रह सकते हैं, जो इंपलोई यहां पर Unified Pension Scheme में आना चाहते हैं, वो Unified Pension Scheme में आ सकते हैं, लास्ट में आप सभी को कृष्णी जन्मास्टमी की हार्दिक शुब कामना है, बहुत अच्छे से आप कृष्णी जी का बढ़्दे मनाईगा, सो मिलते हैं नेक्स क्लास में तब तक के लिए धन्यवाद, लाइक शेयर सिस्क्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें, और थाइंक यू सो मच